नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स Crack करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन ऐसे टिप्स की, तीन ऐसे गोल्डन टिप्स की जो आपको hostel warden के एग्जाम को Crack करने में बहुत हेल्प करेंगे। समय धीरे धीरे बीतता चले आ रहा है और अब हम समय व्यर्थ करना अफोर्ड नहीं कर सकते, तो इन टिप्स का आप जरूर फॉलो करेंगे और रियल लाइफ में अगर इस टिप्स को आप उतारते हैं, अपने जीवन में फॉलो करते हैं, तो यकीनन आपका सिलेक्शन होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, किसी प्रकार की जानकारी या कोर्स संबंधी जानकारी या कोर्स संबंधी कोई डाउट हो तो इस नंबर पर कॉल करके आप पूछ सकते हो। ठीक, पहला टिप, पहला टिप्स क्या है? स्टॉप थिंकिंग स्टार्ट स्टडिंग। सोचना बंद करो और पढ़ना चालू कर दो। बच्चों के मन में क्या क्या ख्याल नहीं आ रहे हैं। सर 6,20,000 लोग फॉर्म भरे हैं, पोस्ट है 300, कैसे होगा? सर मुझसे मैथ्स नहीं बनता है, सर कैसे सिलेक्शन होगा? सर कई बच्चे बहुत पहले से तैयारी करते आ रहे हैं, हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, कैसे सिलेक्शन होगा? सर इतने सारे सब्जेक्ट हैं, समय कम है, कैसे सिलेक्शन होगा? अरे कैसे सिलेक्शन होगा सोच सोच के पढ़ना ही चालू नहीं कर रहे हैं, तो सिलेक्शन होगा ये तो पता नहीं, लेकिन कंफर्म 100% अगर आप सिर्फ सोचते रहोगे तो डैम श्योर आपका सिलेक्शन ऐसे सोचने से तो नहीं होने वाला। तो इसलिए सोचना छोड़ के पढ़ना चालू करना है आपको। सोचना छोड़ के, ये सोचते नहीं रहना है, सोचना छोड़ के पढ़ना चालू करना है, सीधी सी बात। यहां पे एक बहुत ही फेमस कोट है, वो बताना चाहूंगा। The secret of getting ahead is getting started.
आगे बढ़ने का राज क्या है? आगे बढ़ने का राज सिर्फ और सिर्फ एक है कि भैया शुरुआत तो करो तुम, सिर्फ सोचते बैठे रहने से तो नहीं होगा। तो हमेशा ध्यान रखना कि ये सोचना बंद करना कैसे होगा कैसे नहीं होगा, वो सब सोचना पड़ो। एक बार आप इस रेस में कूद गए, इस रेस में आप कूद चुके हो, तो आपको अब सोचने का काम नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है। पान सिंह तोमर मूवी आपने देखी होगी, उसका एक बहुत ही प्रसिद्ध डायलॉग है कि बाबा कभी आपने रेस देखे हो है? रेस का एक नियम होता है, एक बार जो रेस शुरू है गई फिर आपको भागना पड़ता है, रेस पूरी करने पड़ता है, चाहे आप आगे हो या पाछे। पहले मैं तो अपनी रेस लड़ूंगा, मैं तो रेस अपनी रेस पूरी करूंगा, आपको भी करना पड़ेगा, आप अपना रेस देख लो। तो ठीक, एक बार आपने रेस स्टार्ट कर दिया, अब सोचने समझने का कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ने का काम करना है आपको, ठीक है। तो इस बात को याद रखना, the secret of getting ahead is getting started, इस बात का आप ध्यान रखेंगे और पढ़ाई को जल्द से जल्द शुरू करेंगे, ठीक, समझ आ रही बात है। अब इस बीच कई सारे बच्चों के मन में आ रहा होगा कि सर इतने सारे लोग फॉर्म भरे हैं, और बेशक ये सोचने वाली बात है, चिंता का विषय, छह लाख बीस हजार लोग फॉर्म भरा हुआ है और इसमें से सिर्फ पोस्ट तीन सौ लोगों को मिलना है, तीन सौ लोगों के खाते में जाना है। लेकिन ध्यान रखो, छह लाख बीस हजार क्या सिर्फ और सिर्फ सब सब के सब एकदम टफ कॉम्पिटिटर्स हैं? नहीं है ना। इतने सारे लोग में से तो आधे लोग तो ऐसे ही भरे होंगे, साढ़े पाँच लाख छह लाख ऐसे बंदे होंगे जो उन्होंने तैयारी नहीं की होगी, जो जानते भी नहीं होंगे, जो बस फॉर्म का फीस नहीं लग रहा है करके भर दिए होंगे। जो कंपटीशन, तगड़ा कंपटीशन रहेगा ऊपर के पंद्रह बीस हजार लोगों से रहेगा, लेकिन उनसे इतना रहेगा कि आप ऐसे थोड़ा बहुत मेहनत करके नहीं निकाल सकते, आपको तगड़ा मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। तो केवल तीन सौ पोस्ट है ये सोच के अगर आप तैयारी नहीं करोगे ना, तो ऐसे भी ये तीन सौ पोस्ट नहीं मिलने वाला। भैंस आते हैं, वन भैंसे आप देखे होंगे जब शेर शिकार करता है डिस्कवरी वाले मूवी में या डिस्कवरी चैनल में आप देखे होंगे, भैंसों का झुंड होता है पूरा। अब शेर ये सोच के शिकार नहीं करे कि इतने सारे भैंस हैं, मैं शिकार करने गया और सबके सब मेरे ऊपर हमला कर दिए, तो अगर शेर ये सोचता ना तो कभी शिकार नहीं कर पाता। जैसे शेर को सिर्फ और सिर्फ एक शिकार दिखता है, इतने सारे भैंसों में से सिर्फ वो एक भैंस को टारगेट करता है कि हाँ इस भैंस को मैं अपना शिकार बनाऊंगा। बस वैसे ही आपको भी एक पोस्ट को अपना शिकार बनाना है, बाकी सब भाड़ में जाइए, सबके सब भैंस है नहीं, भैंस नहीं है, सब कॉम्पिटिटर है। तो आपको भी शेर की तरह एक भैंस पर नजर गड़ाना है, एक पोस्ट पर नजर गड़ाना है और अपनी पढ़ाई शुरुआत कर देनी है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे और उसके लिए आप बेशक हेल्प ले सकते हैं। हमारा hostel warden का कोर्स चल रहा है, चौदह सौ निन्यानवे रुपये का ये कोर्स है। पहले हम सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्डेड वीडियोस बस प्रोवाइड करते थे, बट अभी डेली गाइडेंस के लिए डेली कुछ ना कुछ लाइव क्लासेस भी होती हैं, एक से डेढ़ घंटे की लाइव क्लासेस रखती हैं। अभी फिलहाल हम शाम को लाइव क्लास कंडक्ट करा रहे हैं, उसका टाइम चेंज होता है। तो बस रिकॉर्डेड और लाइव दोनों सेशन आपको मिलेंगे, रिकॉर्डेड भी पूरे रहेंगे लगभग और लाइव क्लासेस भी मिलेंगी शाम में। फीस चार हज़ार है, बट अभी हम कुछ बच्चों के लिए मात्र चौदह सौ निन्यानवे रुपये में इसको प्रोवाइड करा रहे हैं।
ये ऑफर सिर्फ 100 बच्चों के लिए है। आज से जैसे ही एडमिशन हो जाएगा उसके बाद ऑफर क्लोज हो जाएगा, तो आप इसका लाभ उठा सकते हैं। कोर्स खरीदने के लिए आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना है, Yogendra Sahu Classes ऐप। इसी नाम से गूगल प्ले स्टोर पर हमारा एप्लीकेशन है, साइड में सारे जानकारी आपको दिख रही होंगी, वहां से डायरेक्ट कोर्स परचेस कर सकते हो। या फिर या फिर अगर वहां समझ नहीं आ रहा है आपको तो आप eight double seven zero one two three six eight seven इस नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ये हमारा नंबर है, हेल्पलाइन नंबर है eight double seven zero one two three six eight seven. इस नंबर पर आप कॉल करके कोर्स संबंधी जानकारी ले सकते हैं या कोर्स खरीद सकते हैं। साथ ही साथ अपनी तैयारी को एक अलग लेवल पर ले जाने के लिए आप hostel warden का टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है, 25 टेस्ट मिलेंगे आपको, 20 सब्जेक्ट वाइज रहेगा, 5 फुल लेंथ टेस्ट रहेगा, जिसमें मैथ्स का टेस्ट बाइलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के रहेंगे, बाकी सब हिंदी मीडियम में है ना। हिंदी और इंग्लिश को छोड़ दीजिए, फिर बाकी ज़्यादातर हिंदी मीडियम है। तो निन्यानवे रुपये का टेस्ट है, ढाई सौ रुपये का है, बट अभी हम कुछ बच्चों के लिए इसको निन्यानवे रुपये रखे हैं, तो इस ऑफर का लाभ जरूर लें, ठीक। इससे तैयारी और मजबूत हो जाएगी। कई बच्चों को चाहिए सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर का टेस्ट, तो वो भी अलग से है। कंप्यूटर के हज़ार क्वेश्चन का टेस्ट सीरीज है, हज़ार क्वेश्चन का टेस्ट सीरीज है, वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा मात्र निन्यानवे रुपये में। तो अलग से उसको भी खरीद सकते हो अगर कंप्यूटर का आप टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो तो। इससे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स के सामने आपकी तैयारी होगी, ठीक है, तो उसको ध्यान देना। तो पहला जो टिप था वो ये कि भैया सोचना छोड़ो और पढ़ना चालू करो, ठीक। अच्छा, सेकंड टिप आपका है रिवीजन। बट इससे पहले मैं एक और बात बोलना चाहूंगा। कई बच्चे लोग सोचते हैं सर ये खत्म कैसे करें, चिंता तो आता ही है, बहुत बड़ा बड़ा सिलेबस है, बहुत बड़ा टॉपिक है। कुछ नहीं, आप जापान का एक नियम है काइजन, काइजन रूल को जरूर फॉलो करिएगा। मैं अपने जीवन में इसको बहुत फॉलो करते हैं। हम क्या सोचते हैं कि हम आज एक्सरसाइज चालू करेंगे, आज ही के आज दो घंटा पढ़ देंगे, आज ही के आज दो घंटा पढ़ देंगे, आज ही के आज दो घंटा एक्सरसाइज चालू कर देंगे, आज ही के आज दो घंटा, सब चीज़ दो घंटे में कर दो। तो जब एक्सरसाइज भी सोचते हैं तो सोचते हैं कि दो घंटे एक साथ जिम जाएंगे करेंगे, और दूसरे दिन जाना होता नहीं। तो जापानियों ने बोला कि नहीं भैया इसको काइजन रूल बनाए। काइजन रूल मतलब इसको छोटे छोटे टुकड़ों में बनाए। दो घंटा नहीं हो पा रहा है, दो मिनट तो कम से कम चलो, दो मिनट सोच के कम से कम आप शुरुआत कर देते हो, उसके बाद ऑटोमेटिक इंसान फ्लो स्टेट में आ जाता है। दो मिनट करने के बाद आप नहीं थकोगे बस, लेकिन दो मिनट सोच के चालू जरूर कर दोगे, दो मिनट करोगे नहीं, थोड़ा कम से कम ज़्यादा ही करोगे। तो वैसे ही बच्चों को लगता है कि आज ही से चालू करता हूँ और इसकी ऐसी तैसी आठ दस घंटा पढ़ देता हूँ आज ही, और नहीं हो पाता, और एक दिन पढ़ देगा अगले दिन फिर सरेंडर कर देगा। उससे अच्छा थोड़ा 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 थोड़ा, मैथ्स का बहुत बड़ा हिस्सा है, समझ नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, मैथ्स का एक चैप्टर उठाओ, चैप्टर भी पूरा समझ नहीं आ रहा है, मैथ्स का कोई एक चैप्टर का कोई एक छोटा सा हिस्सा उठाओ, कोई एक छोटा सा क्वेश्चन उठाओ, वहां से तो शुरुआत करो। नहीं जो बन रहा बोल के छोड़ दोगे तो फिर कभी नहीं होने वाला। इतनी सी बात समझ आई। नेक्स्ट देखो, रिवीजन पे भी हमको ध्यान देना होता है। रिवीजन के लिए आप five plus two, five plus two का नियम अपनाना। आपको अगर फिलहाल दो से तीन महीने मिले, अगर मैं मान के चलता हूं कि दो महीने भी आपके पास समय बचते हैं, यहाँ से दो से ज़्यादा महीने मिल सकते हैं, बट मिनिमम अगर हम दो महीने समय मान के चल रहे हैं तो इस दो महीने में आठ हफ्ते मिलेंगे। आठ हफ्ते में सात दिन को आप फाइव प्लस टू के हिसाब से बांटना। सर ये फाइव प्लस टू क्या है? पांच दिन बढ़िया पूरा मस्त नया पढ़िए, नया पढ़ना है। और जैसे आज सपोज आज से मैं मंडे से चालू कर रहा हूँ, जिस दिन भी चालू कर रहा हूँ, आज मैंने सुबह जो भी पढ़ा रात को सोने से पहले एक बार जरूर रिवाइज करूंगा। रिवीजन का क्या महत्व है उसको मैं समझाता हूँ। कल जो पढ़ूंगा उसको फिर रिवीजन करूंगा। पांच दिन के बाद जो दूसरा दिन लास्ट दो दिन बचेगा इसमें सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना। सर तो नया नहीं पढ़ेंगे दो दिन का नुकसान हो जाएगा? नहीं होता। मैं आपको बता दूं, कई साल से जो बच्चे तैयारी करते रहते हैं, चार साल पाँच साल छः साल हो जा रहता है, वो तो इतने साल से पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी जॉब इसलिए नहीं निकलता क्योंकि एग्जाम के जस्ट एक दिन पहले सारा चीज़ रिवाइज्ड नहीं है, सारी चीज़ें एक जगह एकत्रित नहीं है, उसको आपको इकट्ठा करना पड़ेगा। अभी मैं अगर किसी बच्चे को सीजी हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ जहां से पांच मार्क्स के क्वेश्चन आने, मैं हो सकता है पढ़ाऊं और उसको छोड़ दूं, मैं तो कई बार पढ़ा चुका हूँ तो मुझे तो याद होगा, बट एग्जाम से पहले अगर मैं रिवीजन नहीं करके जाऊं और कोई एक नया बच्चा, फ्रेशर बच्चा एक महीने पहले ही मेरे से पढ़ा हुआ है, उसको वो चीज़ें बहुत आसानी से याद रहेंगी, और मैं अगर रिवीजन नहीं करूंगा तो चूक जाऊंगा। यही गलती करते हैं जो पुराने बच्चे जितने भी तैयारी करने वाले होते हैं, और इन्हीं गलती की वजह से नए बच्चों को अवसर मिलता है कि आप बढ़िया रिविजन कर करके जाएं, रिविजन करके रखें और वहां बाजी मारें। ठीक है, तो नया पढ़ना से ज़्यादा जरूरी है पुराने को भी रिवाइज करना, इकट्ठा करते हुए चलना। समझ आ रही बात? क्योंकि यहाँ पे कोई भी बेरोजगार नहीं बैठा। बेरोजगार एक गलत शब्द हो जाता है। बेरोजगार तब कब आते हैं जब हमारे अंदर क्वालिटीज नहीं रहती, हमारे अंदर स्किल्स नहीं रहता। तो यहाँ हम अपनी गलतियों के वजह से बेरोजगार नहीं बैठे हैं, यहाँ व्यवस्था की गलती की वजह से। क्यों? क्योंकि इतने एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज है नहीं, तो यहाँ बेरोजगार नहीं बैठे, यहाँ बैठे हैं सब टैलेंटेड बेरोजगार, और टैलेंटेड बेरोजगार सब के सब खखवाए बुखाए बैठे रहते हैं, सबको एक पोस्ट चाहिए। ठीक, तो अच्छे अच्छे तगड़े कैंडिडेट्स हैं। तो इस बात का ध्यान रखना, फाइव प्लस टू वाला नियम आपको अपनाना ही पड़ेगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। तो अपना डेली का एक शेड्यूल बनाइए, स्टडी प्लान बनाइए और जरूर बनाने। देखो स्टडी प्लान आपको जरूर बना के चलना है, टाइम टेबल नहीं। टाइम टेबल मैं सुबह से इतने बजे उठूंगा, इतने बजे, अगर सूट करता है फॉलो करते तो बिल्कुल करो। स्टडी प्लान बनाओ, टाइम टेबल ना बोल के मैं बोल रहा हूँ स्टडी प्लान बनाओ। टाइम टेबल वाला तो हर कोई बना ही रहा है, सालों साल बना ही रहा है, कभी फॉलो नहीं करते। स्टडी प्लान बनाओ। स्टडी प्लान मतलब कि भैया जैसे बताऊंगा कि आगे कौन से सब्जेक्ट पे आपको पहले फोकस करना चाहिए। स्टडी प्लान जैसे आपको जब मालूम है कि मैथ्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, कंप्यूटर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो स्टडी प्लान बना लिया कि डेली मैं मैथ्स को कम से कम एक घंटा दो घंटा दूंगा, एक स्टडी प्लान हो गया, बजाय टाइम टेबल के कि मैं आठ से दस ये करूंगा, नौ से ग्यारह ये करूंगा। जब समय मिले, जितना समय मिले कर लो, और इससे जुड़े रहना, इससे स्टिक रहना है आपको, इससे अलग हटना नहीं है। स्टडी प्लान बनाया कि कम से कम मैं मैथ्स को डेली देखूंगा, कम से कम कंप्यूटर देखूंगा, बचे हुए सब्जेक्ट में रात में कोई हार्ड सब्जेक्ट को उठा लूंगा जो मेरे को कठिन लगता है। ऐसे आप एक स्टडी प्लान बनाएं। और आज जोश जोश में अगर ये वीडियो देखने के बाद जोश जोश में लंबा चौड़ा स्टडी प्लान मत बनाने लगे, ये भी ये भी ये भी, क्योंकि हम बनाते हैं जोश जोश में सब चीज़ लिख देते हैं। आज ही मैथ्स कर लिए, आज ही हिस्ट्री कर लिए, आज ही इंग्लिश कर लिए, आज ही हिंदी कर लिए, आज कंप्यूटर कर लिए, बाल मनोविज्ञान कर लिए, करंट अफेयर कर लिए, सब चीज़ पढ़ लिए, बना तो सब चीज़ लिए, किए कुछ भी नहीं। इसलिए जो स्टडी प्लान होगा वो आप मिनिमम से मिनिमम रखेंगे। बहुत बड़ा डेली का टारगेट नहीं होना चाहिए, बहुत बड़ा टारगेट नहीं, टारगेट वो रखो जो कंप्लीट कर सको, धीरे धीरे ऑटोमेटिक वो टारगेट आपका बड़ा होते चलेगा, ठीक है। तो एकदम लंबा चौड़ा स्टडी प्लान नहीं बनाना, क्या है वो मैं बताता हूँ। और रिवीजन करते हुए ध्यान देना, कई बच्चे एकदम रिवीजन में बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है। रिवीजन कैसे करना है आपको, स्पीड रीडिंग के माध्यम से, स्पीड रीडिंग, नहीं तो कई बच्चे रिवीजन को ही लेकर बैठे हुए हैं, कंप्लीट हो ही नहीं रहे। स्पीड रीडिंग, जल्दी जल्दी पढ़ना है। आपने तो समय लगाया हुआ है ना, एक बार पढ़ने में तो काफ़ी समय दिया हुआ है, चाहे कंप्यूटर का हो गया, चाहे इंडियन जी के हो गया, छत्तीसगढ़ जी के हो, सब। तो दोबारा जब रिवीजन करोगे तो थोड़ा स्पीड रीडिंग करना है, स्पीड बढ़ाना है। सर भूल जाएंगे तो ये समस्या की वजह से कई बच्चे स्पीड अपना नहीं बढ़ा पाते। ट्रस्ट योर मेमोरी, आपके जो ब्रेन है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है और बहुत ही काम की चीज़ है। आपको अपनी स्मृति पर विश्वास रखना पड़ेगा। Trust your memory. हम दस साल पहले किसी दोस्त यार से मिले रहते हैं स्कूल कॉलेज के बिछड़े, दस साल बाद उनसे मुलाकात होती है ना, फिर भी हम उसको पहचानते हैं। दस साल से तो नहीं देखे। आपकी मेमोरी वाकई में स्ट्रांग है, लेकिन आप उस पर यकीन नहीं करते, आप उस पर यकीन नहीं करते हो। तो ट्रस्ट योर मेमोरी है ना, आपको अपनी स्मृति पे यकीन होना चाहिए, ठीक। क्या क्या रिवाइज करना है, सब चीज़ बना के चलना, फाइव प्लस टू का रूल फॉलो करना ही करना है आपको, ठीक है। समझ आ रही बात है? चलो तीसरा टिप है, थर्ड टिप, डायरेक्शन। किस दिशा में मेहनत करना। मेहनत अभी सब कोई करेंगे, दो ढाई महीना तीन महीना, जिसको पोस्ट चाहिए ना सबके सब मेहनत करेंगे, लेकिन सच्चाई यह है, कड़वी सच्चाई यह है कि हर किसी को पोस्ट नहीं मिलने वाला। पोस्ट उसको मिलेगा जिसका डायरेक्शन सही होगा। किसी महान वैज्ञानिक ने ये बात बोली है, direction is much more important, much more Direction is much more important than speed. Speed से ज़्यादा डायरेक्शन मैटर करता है। अपनी ऊर्जा कहाँ लगाना है, किस दिशा में लगाना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेरी माने सबके लिए अपनी अपनी स्ट्रेटजी हो सकती है। जैसे हमारे पास कुछ एक्स सर्विसमैन वाले कैंडिडेट हैं, कुछ फीमेल्स हैं, कुछ महिलाएं हैं। जैसे एक महिला आई, एक महिला आई, वो बोली कि मैं ओबीसी वाली महिला हूँ, वो बोली जनरल वाली महिला हूँ, कोई बोले एसटी एससी वाली महिला है। तो अपने हिसाब से आपको स्ट्रेटजी डिसाइड करना है, अपने हिसाब से। जैसे एक महिला बोली सर मेरे को इंग्लिश एकदम कमजोर है, मैं बोला देखो पुरुषों के मुकाबले आपको थोड़ा सा छूट तो मिल ही रहा है, चाहे आप जनरल की महिला रहें, ओबीसी के रहें, एसटी एससी के रहें, किसी भी रहें। जनरल जो बॉयज़ हैं उनको तो मेहनत करना ही है, ऐसे कोई डाउट नहीं है, लेकिन अपनी स्थिति के अनुसार आपको रणनीति बनानी पड़ेगी। अगर आप ओबीसी फीमेल हैं तो भी आपको ओबीसी मेल से थोड़ा छूट मिल रहा है, जनरल मेल से थोड़ा छूट मिल रहा है, उस छूट का लाभ उठाइए ना। तो छूट मिल रहा है मतलब जनरल कैटेगरी से पाँच से छः मार्क्स आपको कम लाने पड़ेंगे, दो से पाँच मार्क्स। तो जब ये पाँच मार्क्स का छूट मिल रहा है, इस पाँच मार्क्स को आप छोड़ सकते हो। जो भी कठिन टॉपिक लग रहा है ना एकदम सर पॉलिटी बनी रहा है, वो पॉलिटी में दो मार्क्स लाने के लिए कितना बड़ा सिलेबस कवर करना पड़ेगा। उतने बड़े सिलेबस का एनर्जी आप, उतने बड़े सिलेबस का समय आप बढ़िया मैथ्स और कंप्यूटर में लगाइए। तो अपने हिसाब से हमारे पास एक्स सर्विसमैन आए, मैंने बोला भैया सर आपको तो आसानी से जॉब मिल जाए, कट ऑफ बहुत ही कम जाता है, मतलब कोई जरूरत नहीं मैथ्स की एकदम हार्ड टॉपिक उठाने की, ईजी उठाओ, लेकिन कंप्यूटर जरूर उठाओ, बाल मनोविज्ञान जरूर पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ने की जरूरत नहीं, पॉलिटी पढ़ने की जरूरत नहीं। ऐसे अपने अपने हिसाब से स्ट्रेटेजी अपनाना है। और जो जनरल मेल कैंडिडेट है उसको तो सभी करना है, फिर कोई बात ही नहीं। लेकिन ध्यान देना, अभी यहाँ से मैं आपको एक टिप्स दे रहा हूँ, चाहे आप कोर्स खरीदे हो तो अच्छी बात है, कोर्स में तो रेगुलर चल ही रहे सारे क्लासेस है ना, उसके हिसाब से आपको बढ़ना है। आपको दो चीज़ पूरे लास्ट तक पढ़ना है, एक है मैथ्स और दूसरा है कंप्यूटर। और इसके लिए भी मैं बता देता हूँ, कोर्स में जो है उसको तो आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे, कोर्स में तो है उसको पढ़ना ही है आपको, बेसिक सारी चीज़ें मैं कोर्स में क्लियर किया हूँ। उसके अलावा अगर आप यूट्यूब का हेल्प लेना चाहते हैं, यूट्यूब का भी हेल्प ले सकते हो, जो बच्चे कोर्स नहीं लिए हैं और जो बच्चे लिए हैं वो भी। मैथ्स में मिशन मैथ्स की क्लास में चला रहा हूँ और इसको Hostel Warden के एग्जाम तक चलाऊंगा। मिशन मैथ्स और मैं मिशन क्या है, पूरा पच्चीस में पच्चीस स्कोर करना है। इसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी कराया हूँ और लगातार अब सेट वाइज जिसमें मिक्स क्वेश्चन है, एक एक सेट उठा के हम तैयारी कर रहे हैं, उसको लगातार चलाना है डेली। ये डेली का स्टडी शेड्यूल होना चाहिए आपको। मैथ्स और कंप्यूटर तो डेली, इसमें आप अफोर्ड नहीं कर सकते कम स्कोर करना। कंप्यूटर में कोर्स का जो देखे हो देख सकते हो, एचआर पब्लिकेशन की किताब को मैं पूरा का पूरा कवर करा रहा हूँ। एचआर पब्लिकेशन की किताब को पूरा का पूरा कवर करा रहा हूँ। एचआर पब्लिकेशन की जो किताब है पूरा का पूरा कवर करा रहा हूँ थ्योरी और पोर्शन। तो जो यूट्यूब में हेल्प लेना चाहते हैं वो एचआर पब्लिकेशन की पूरी किताब कर लो। साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव करना भी, मेरा भी बुक लॉन्च होने वाला कंप्यूटर का ऑब्जेक्टिव बहुत जल्द लॉन्च हो जाएगा। अच्छे खासे अच्छे लेवल के क्वेश्चन उसमें मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं और बाइलिंगुअल बनाया हुआ है। जो कंप्यूटर का ऑब्जेक्टिव है ना, ये बाइलिंगुअल है, इंग्लिश प्लस हिंदी मीडियम।
तो किसी भी मीडियम के बच्चों को दिक्कत नहीं होगी। ये आपको डेली चलाना है, क्योंकि कुछ बच्चे क्या अरे सर तीस में हमारा बीस मार्क्स तो आ जा रहा है, बहुत मार्क्स हो जा रहा है, अब मैं पढ़ लेता हूँ हिस्ट्री। अरे भैया ये हिस्ट्री को पढ़ने जाओगे ना समय निकल जाएगा। तो ये जब तीस में, जब तक ये तीस नहीं हो जाता ना, या सत्ताईस अट्ठाईस नहीं हो जाता, तब तक कंप्यूटर को पढ़ो ना जी। इधर दो मार्क्स लाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन इधर नहीं है ज़्यादा मेहनत, ठीक है। तो डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, कई बच्चे पूछते हैं सर कौन कौन सी बुक पढ़ें। अरे सब बुक इंपॉर्टेंट है, कोई बुक खराब थोड़ी ना होता है। कोई बुक खराब होता है कि नहीं होता, उसमें सारे कंटेंट दिए रहते हैं। लेकिन बच्चा क्या हड़बड़ाता है, सर ये किताब एच आर पब्लिकेशन की हो गई, सर परीक्षा मंत्र भी खरीद लूँ क्या, सर और क्या है बताओ। अरे एक किताब भी ढंग से पढ़ लो, दस अलग अलग किताब, दस बुक को एक बार पढ़ने से अच्छा है एक बुक को दस बार पढ़ लो। लेकिन नहीं, बच्चे हड़बड़ाते सर ये भी, ये भी, सर ये भी नोट्स, ये भी नोट्स, ये भी किताब, जहां जहां से मिल जाए, और पढ़ना कुछ नहीं। ब्रूसली का एक कोट है, हर फील्ड में वो काम आता है। ब्रूसली ने कहा, I fear not the man who has practised ten thousand types of kick one time. मैं उस आदमी से नहीं डरता जिन्होंने दस हजार अलग अलग प्रकार के किक सिर्फ और सिर्फ एक बार प्रैक्टिस की है, बल्कि मैं उस आदमी से डरता हूं जिसने एक ही किक को दस हजार बार प्रैक्टिस की है। But I fear the man who has practised a single kick ten thousand times. बस वैसे ही दस अलग अलग बुक पढ़ लिया, सर मेरा दोस्त ये पढ़ रहा है, मेरा ये भी पढ़ रहा है, अरे पढ़ने दो, आप एक ही बुक को अच्छा कंटेस्ट करो, लेकिन वो काम का बुक रहना चाहिए। और सब बुक में लगभग सिमिलर कंटेंट्स दिए हुए हैं। जब आपको लगता है ना कि वो मैं पूरा कर लिया, तब जाके आप दूसरे में शिफ्ट करिए। इधर एस डी यादव खत्म हुआ नहीं है सर, एस डी यादव के अलावा और कुछ कर लो, क्या आर एस करवाल करोगे, अरे एक ठोक में टिके रहो, काफ़ी काम आएगा आपके। समझ आ रही बात? इतने सारी चीज़ों आपको फॉलो करना है। कोई भी और दिक्कत होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, मैं जवाब देता ही हूं। और लाइव क्लास में भी जुड़ोगे हमारे साथ तो लाइव क्लास में भी कई सारे बच्चों के प्रॉब्लम को हल करते हैं, तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं जो भी परेशानियां होंगी आपकी, अपने हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाएं, ठीक। और बातों को जरूर फॉलो करें, माने। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाते हैं, वीडियोस लेकर आते हैं, हमारा प्रयास यही है कि आप मोटिवेटेड रहें, अभी जॉब निकालें, है ना। और Hostel Warden में तीन सौ के साथ साथ अभी आगे चल के छः सौ पोस्ट भी बढ़ने की संभावना है, या छः सौ का फिर से रिक्रूटमेंट होगा, तो उसके लिए तो कम से कम तैयार रहें। तो इसके लिए बच्चों को पहले से सजग करके रख रहे हैं, पहले से प्रयास कर रहे हैं कि बच्चे हमेशा मोटिवेटेड रहें और तैयारी जारी रखें। तो इस मेहनत का भी आपको सम्मान करना पड़ेगा। अगर आप किसी दूसरे के मेहनत का सम्मान नहीं करते तो यकीन मानिए कुदरत आपके मेहनत का सम्मान नहीं करती। कई लोगों को लगता है ना सर इतना मेहनत करने फल क्यों नहीं मिल रहा, इसीलिए नहीं मिला क्योंकि जहाँ जहाँ जिन लोगों ने आपके लिए किया आपने कभी उसका उनको कभी मोटिवेट नहीं किया, कभी उनको थैंक यू नहीं बोला। माँ बाप इतना कुछ करते हैं लेकिन कभी हमको पलट के कुछ बोलते कि नहीं, पलट के सिर्फ जवाब देते। ठीक, तो ये भी हम भी आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, तो ये वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए। वीडियोस देखते हैं बट लाइक नहीं करते। और कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। धन्यवाद।